नहीं, अगर आप देखें तो यू नो दोनों को कंपेयर करना काफ़ी मुश्किल है uh, क्योंकि यूवी अगर आप देखें तो लास्ट अगर पाँच साल छः साल या मे बी उससे ज़्यादा सालों से वो नंबर चार पे बैटिंग कर रहे हैं। नंबर पाँच एक की पोजीशन होता है यू नो यूवी स्टार्टिंग में नंबर पाँच पे बैटिंग करता था बट उसके बाद once he started doing well straight away वो नंबर चार पे बैटिंग करने लगा and I think close to 2005 से uh, वो नंबर चार पे बैटिंग कर रहा है। उसके बाद उस समय कैफ थे तो कैफ बैटिंग करते थे फिर मैं बैटिंग करता था। रूल चेंजेस के बाद uh, अगर आप देखें तो यूवी ने काफ़ी बॉलिंग नहीं की है। You know जब से ये नया रूल आया है तब से तो uh, कुछ टू सम एक्सटेंट उनकी बॉलिंग पे इसका फ़र्क ज़रूर पड़ा है। हालाँकि अभी भी टी ट्वेंटी में अगर आप देखें तो he is regular with his bowling. The good thing with Raina is जब थोड़ा सा भी हेल्प होता है विकेट में तो हमने देखा है कि वो अच्छी बॉलिंग करते हैं, स्पेशली लेफ्ट हैंडर्स को वो काफ़ा काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं। And it's always good to have that kind of player, you know people who can bowl and bat, क्योंकि कभी कभी जैसे लास्ट गेम में था कि सिचुएशन uh, ऐसा डिमांड कर रहा था कि एक अच्छा ऑफ स्पिनर हो एंड आई थिंक ये एक ऐसा एरिया है जिसमें रोहित और शिखर भी वर्क कर सकते हैं क्योंकि they do bowl, so they have to take it seriously क्योंकि ये लग्जरी हमारे पास थी पहले। यू नो विरूपा टीम में थे, ही कुड ऑल्सो बॉल, पाजी थे वो बॉलिंग कर सकते थे, यूवी बॉलिंग करता था, बट uh, काफ़ी फ़र्क पड़ा जब से ये नया रूल चेंज आया तो जो part timers to some extent आप बोल सकते हो अच्छे विकेट में उनको काफ़ी परेशानी होती है। सो, जब तक एकदम hundred percent we are not pushed कि नहीं यार इससे बॉलिंग करानी है, हम कोशिश नहीं करते हैं, बट अगर कंडीशन सूट करता है उनको तो वी यूज़ देम। नहीं, आई थिंक सी एस के से इसका कोई लेना देना नहीं है क्योंकि सी एस के में वो तीन नंबर बैटिंग करते हैं, मैं छः नंबर बैटिंग करता हूँ, पाँच नंबर बैटिंग करता हूँ, तो uh, बहुत बार हम साथ में बैटिंग नहीं करते हैं। आई थिंक 2005 के बाद से uh, बीच में रैना अंदर बाहर भी हुआ टीम से, बट uh, वो पाँच पे या छः पे बैटिंग करता है, मैं भी उसी नंबर के आसपास बैटिंग करता हूँ। तो जब चेस कर रहे होते हैं तो मोर ऑफन देन नॉट देखा गया है कि पाँच और छः या छः और सात जो बैट्समैन है वो साथ में बैटिंग करते हैं, तो उससे ट्यूनिंग भी आपकी सेट हो जाती है, you know. And the good thing is left right का जो कम्बिनेशन है उससे भी बॉलर्स परेशान होते हैं। Also is a natural stroke player, तो किसी भी सिचुएशन में वो बड़े स्ट्रोक खेल सकते हैं। I feel that you know eases off the pressure, you know सिर्फ आपको बीच बीच में उनसे बात करते रहना होता है कि पाँचवें गियर से वापस तीसरे गियर पे आ जाओ क्योंकि पीछे बहुत ज़्यादा बैट्समैन नहीं है। And I think he has taken that job really well. So it has nothing to do with C S K. I think 2005 के बाद हमने जो साथ में बैटिंग की है अलग अलग इंस्टेंसेस में, uh, उसके कारण है कि we we gel up really well.